क्यों आई तू यहाँ?
आई, मैं यहाँ कंपनी की तरफ से आई हूँ।
कंपनी का नाम ऐसे ले रही जैसे भगवान का मंदिर।
आई, आप अपनी जगह बिल्कुल सही हैं, आपका गुस्सा भी बिल्कुल जायज है और कंपनी को इस बात का एहसास है, इसलिए मैं
वकालत करने आई है, है ना?
मैं ये लेकर आई हूँ।
क्या है ये?
ये आपका हक है आई। हम जानते हैं कि इस वक्त आप और Manav बहुत मुसीबत से गुजर रहे हैं।
फेंके हुए टुकड़े पर हम जिए ऐसा तुम समझते हैं क्या?
आई वो
तो एक बात बता, ये भीख काय के लिए तू लेके आई?
आई, ये आप मुझे गलत समझ रही हैं।
मैं सब सही समझ रही हूँ। तुमने कंपनी के इतने सारे पैसे लाकर मुझ पे उड़ाए ना, तो भी मेरे Manav की बराबरी नहीं कर सकते। समझी ना तू?
नहीं आई।
मैं लालची हूँ, लेकिन इतनी भी लालची नहीं हूँ कि मेरे बेटे का मैं सौदा करूँ। मेरा गुस्सा बढ़ने के पहले तू यहाँ से चली जा, वरना मेरे मुंह से कुछ भी भला बुरा निकलेगा। निकल जा।
Manav की जमानत के लिए हमने जितनी कोशिशें की सब बेकार गई। फिलहाल उसकी रिहाई का कोई आसार भी नजर नहीं आ रहा। मुझे लगता है कि हमें Manav और श्रावणी की शादी पोस्टपोन करनी होगी। बाकी अब आगे जैसी बप्पा की मर्जी।
उसका नाम मत लो, नाम मत लो इसका। दस दिन हमारे घर में थे, इतनी अच्छी सेवा की, इन्हीं दिनों में मेरा Manav जेल में गया, लेकिन छोड़ नहीं पाया तू। मेरा Manav वहां सड़ रहा है। कल से तेरी पूजा नहीं होगी हमारे घर में, नहीं होगी।
अरे बाप्पा, मैं तो आपकी लीला समझ ही नहीं पाया। आपने Manav को गिरफ्तार करवा कर उसकी और श्रावणी की शादी रोक दी। इसका मतलब ये गिरफ्तारी Archana और Manav के मिलन का संकेत दे रही है। धन्य हो बाप्पा, आपकी लीला अपरंपार है।
सतीश प्लीज जाकर अपनी आई को समझाओ। मैं समझा समझा कर थक गई हूँ, लेकिन वो है कि समझने का नाम ही नहीं लेती। कितने तरीकों से समझा चुकी हूँ, लेकिन वो एक ही रट लगाकर बैठी, तुम जॉब मत करो, जॉब छोड़ दो, बच्चे पर ध्यान दो।
तुम्हारी लड़ाई, तुम्हारे झगड़े, उन्हें सुलझाने के अलावा मेरे पास और कोई काम नहीं है क्या? अरे मेरी भी तो अपनी जिंदगी है, उसमें भी परेशानियां हो सकती है। तुम दोनों की आपस में नहीं जमती तो मैं क्या करूं? मैं क्यों बीच में पिस रहा हूं?
लेकिन सतीश,
वर्षा प्लीज अपनी परेशानियां खुद सॉल्व करो, जाओ यहां से।
आज जो Archana का बर्ताव मैंने देखा, मैं तो उसे सहन नहीं कर पाऊंगी।
लेकिन आई, हुआ क्या है बताना।
आज मैं Archana के घर गई थी।
अगर आप ये चाहती कि मैं Manav से मिलना छोड़ दूं या फिर उनकी मदद ना करूं, ये मुझसे नहीं होगा। मैं Manav को इन हालातों में अकेला नहीं छोड़ूंगी, चाहे वो आपको अच्छा लगे या ना लगे।
अरे उसकी नजर में मेरी तो कोई अहमियत ही नहीं है। जो लड़की अभी से अपनी सास के साथ ऐसा बर्ताव करती है, वो शादी के बाद क्या करेगी?
क्या बात है अर्चू, रुक क्यों गई? अब प्लीज ये मत कहना कि Manav जेल में है तो ये खाना भी तेरे गले से नीचे नहीं उतरेगा। तू कब समझेगी Manav अब तेरी जिंदगी का हिस्सा नहीं रहा है। तेरे और Manav के रास्ते बिल्कुल अलग हो चुके हैं। उसे भुलाकर तू अपनी जिंदगी आगे क्यों नहीं जी रही है?
क्योंकि दादा
नहीं सुननी मुझे वो तेरी घिसी पिटी बातें, वो तेरा पवित्र रिश्ता और ना जाने क्या क्या। बस अर्चू माफ कर हमें, नहीं बर्दाश्त होता हम लोगों से। अरे हम आम लोग हैं, समाज में जीते हैं, समाज के नियमों का पालन करते हैं और उन्हीं के साथ जीना भी पसंद करते हैं। तुम दोनों का ये पवित्र रिश्ता हमारी समझ से बिल्कुल बाहर है।